नमस्कार, Hi everybody, welcome back to my channel and I hope you all are doing fine, सबसे पहले आप सभी को हैपी राकिए और आज को जो वीडियो है वो संदे स्पेशल वीडियो है और इसमें मैं बनाने वाली हूँ एक पोटली बैग अला कि मैंने पिछले साल जो एक पोटली बैग का वीडियो पोस्ट कर दिया था बट वो थोड़ा सा बड़ा साइस का पोटली बैग था और ये एक नॉर्मल साइस का पोटली बैग और इस्पेशली फॉर बिगनर्स है सो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा सो हमेशा की तरह प्लीज मेरा चैनल लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं आज हम बलाने वाले हैं पोटली बैग उसके लिए मैंने मेरे पास से कुछ फैब्रिक्स ले लिये हैं जो की हाफ मीटर से भी कम फैब्रिक के टुकड़े थे और उसके साथ साथ मैंने लिया है ये तीन टाइब की लेसेज ये प्रॉक साफा मीटर लेसेज हैं और ये वाला जो लेस का रोल है ये तो मेरे पास हमेशा रखा रहता है ये भी मैं यूज कर लूँगी अब दीखिए ये जो लेस है ये है 19 इंच सारी लेस इस 19 इंच की ही है अब हम सबसे पहले पोटली बैक को कट करेंगे उसके लिए जो ब्रॉडनेस है वो मैं 10.5 रखने वाली हूँ क्यूं क्यूंकि लेस का अगर हम हाफ करें तो वो 9.5 होगा तो उससे एक इंच हमको एक्स्ट्रा रखना ज़रूरी है यह हमने ब्रॉडनेस के लिए मार्क कर लिया अब आप इसको कट कर लीजे अब देखिए अब हम इसकी लेंद कट करेंगे अब हमारे पास लेंद के लिए इसकी एक कपड़ा कितना है वो हम सबसे पहले चेक कर लेते हैं यह देखिए यह थोट्heen इंच हो जएगा अब इसको कट कर लीजे अब हम इन लेसेश को जोइनट कर लेंगे सेंटर में मैं गोल्डन लेस रखूंगी हूं राजू-बाजू में जिंताइन ड्रेट कलर की लेस रखने वाली हूं यह देखिए इस टाइप से आप लेसे इसको जॉइन कर लेजए यह थोड़ी सी लेस इस साइट से प्लेइन प्लेइन थी तो मैंने उसको ऐसे अंदर फोल्ड करके स्टिच कर लिया यह हो क्या यह मारी पूरी लेसर कंप्लीट है अब हम इसको हाफ कर लेंगे अब मैं इसका अस्तर कट करूँगी तो अस्तर के लिए मैं इससे पुरा हाफ आफ इंच चारो साइट से एक्स्ट्रा कट कर लूँगी अब देगे सबसे पहले हम इसका ऊपर वाला साइट जो है वह सीधे पर सीधा रखके जॉइन कर लेंगे अब इस पर टॉप सीम लगा लेंगे अब यह टॉप सीम लगाने के बाद हम ऐसे ही उल्टा रखके फैबरिक को आजू बाजू से आइट साइट से स्टेच कर लेंगे इस टाइप से एक्स्टा फैबरिक कर दीजे सेम तू सेम हम इसके इस साइट से भी इसको स्टेच कर लेंगे अब हम यहां से इसको सीधा कर लेंगे और यह देखिए आपको एकदम फिनिश्ट जो है पोटली बैक का जो बॉड़ी पार्ट है वो निकल चाएगा यह देखिए आप जाओ तो इसमें प्रेस कर लो अब हम इसमें लेस को जॉइन करेंगे हाफ आफ इंच तीनों साइट से एक्स्ट्रा रख के जो लेस है हम वो बॉटम पार्ट पे स्टिच कर रहे हैं यह देखिए यहां पर हम ना यह वाली लेस लगा देंगे ट्रैंगल वाली यह देखिए यह एगा है यह हो गया है हम जो दूसरा पार्ट है उसको भी ना सेम तरीके से रड़ी कर लेंगे यह देखिए पहना दूसरा पार्ट भी रड़ी हो गया अब देखिए उपर जो है यहां से हम धाई इंच की दूरी पे एक माक करेंगे दोनों में और उस पे हम ये वाली लेस को स्टिच कर देंगे जो ट्रैंगल वाली लेस है इसको अब इसके बाद हम हाफ इंच की दूरी पे ट्रैंगल को डिरेक्शन उपर रखकर एक और लेस स्टिच कर लेंगे अब ये दोनों पार्ट सेम हो गए, अब ये दोनों पार्ट को आइज साइज से हम स्टिच कर लेंगे ये दीखे, इस साइज से भी स्टिच हो गया ये अपर पार्ट अब ये बॉटम पे भी हम स्टिच कर लेंगे, जितना मारजीन है हमारे पास इसको अब आप इसको सीधा कर लीजे यह हो गया पूर्टली बैग अल्मूस्ट रेदी अब देखिए जो बॉटम है ना वहां पे उपर नीचे लेस हो रही है तोड़ी वह मतलब इम्रॉइटरी की मिस्टेक है इसलिए मैं इस पे यह वाली लेस भी लगा देती हूं तो इससे क्या होगा फिनिश हो जाएगा बॉटम पार्ट और यह अच्छा भी लगेगा इससे एक बॉर्डर वाला लुक आ जाएगा देखिए अब इसको मैंने से उल्टा किया और इसी लेस को ऐसे सेम उपर लेकर गई इंदें इसको मैंने स्टिच कर दिया इसमें भी पूरी लेस स्च जो गई कॉर्णर पर आके अब इसको डबल कर देंगे यह देखिए बैक तियार है अब हम इसमें क्या काम करने वाले हैं यह जो मैंने लेस लगाई है इसके बीच मैं यह डोरी उसके लिए हमको यहाँ पर होल करना पड़ेगा तो यह देखिए दोनों फैब्रिक्स को अब अलग-अलग कर दीजे जो कट लगाना है वो मुझे सिर्फ अपर वाले फैब्रिक पे कट लगाना है तो वो मैंने सिर्फ अपर फैब्रिक पकड़ा हो इसको ऐसे करके कट लगा दिया अब हम इस कट को फिनिश कर लिए जैसे कभी अगर आपने बटन होस बनाए हो उस करके डबल स्टिच कर लेंगे एक साइट से अब यहां से आपको जितनी पतली डोरी चाहिए आप उतना ही पतला स्टिच कर लीजिए यह देखिए अब हमको इसको ना सीधा करना है डोरी बनाना है उसके लिए मैंने यह सूई लिए बड़ी वाली आप देखिए इसमें भी यह करना है दोनों फाब्रिक्स को आप अलग-अलग कीजिए मतलब उपर नीचे का अलग-अलग जैसे एक होल होता है ना उस टाइप से यह देखि जाजीन है आप इसको सुई के बैक साइट पे इस तरीके से डाले और यह जो इसका उपर हमने स्टिच किया उसको कवर करते जाहिए निडल जो है उसको कवर करते जाहिए उस फैपरिक से होलो पाइप जैसा यह देखिए मैं पूरा इसको ऐसे करके उसके ऊपर कवर करती ज जो पास यह इतनी सी सीधी हो गए यह दोरी इसको हम पूरा सीधा कर देंगे देखिए सीधी हो गईए यह भी सिल्क आप इसको जोर्जट ने ट पर बनाऊगी और अच्छी डोरी बनीगी अब हम डोरी को अंदर डालने का तरीका बताते हैं लिसको यह वाला जो एक होल में उससे आप इसको अंदर पे safety pin की मदद से अंदर कीज़े इस डोरी को जैसे हम नाडा डालते हैं उस type से यह हो गया अब इसी को ही हम दूसरे side पे कर देंगे यह देखे मैंने चार hole बनाए थे इसमें यह इस तरीके से यह इस side हो गया आप चाहे तो डोरी और लंबी भी ले सकते हैं अब दूसरी डोरी हम किस side से डालेंगे इस side से ओपोजिट side से उसी डोरी के उपर यह हुआ अब इस side से यह डोरी ऐसे हो गया अब आप यह दोनों को पकड़ी और ऐसे किस दीजे इस type से हमारा पोटली बैग डन हो गया अब आप comment section में बताईए यह बैग कैसा लग रहा है आप इसको लेंगे के साथ सारी के साथ सूट के साथ भी carry कर सकते हैं so do comment and thank you so much for watching झाल